Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे हिमाचल प्रदेश में पोस्ट कोड 903 और नौ के ऊपर इस समय का सबसे बड़ा अपडेट क्या है। साथ में हम डिस्कशन करेंगे हिमाचल प्रदेश में joa it 817 का जो कोर्ट केस चल रहा है उसके ऊपर क्या लेटेस्ट अपडेट आया है, आखिर कब तक इन परीक्षाओं का परिणाम घोषित हो सकता है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं joa it post code 903 और नौ की। देखिए, काफ़ी दिनों से इंतज़ार था, हमारी टीम भी इस पूरे के पूरे मैटर को अच्छे से कवर अप कर रही थी कि आखिरकार जो हिमाचल प्रदेश सचिवालय में कार्मिक विभाग है वहाँ से जो इन 903 और नौ पोस्ट कोड की फाइल्स आनी थी हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग के लिए, उसके ऊपर क्या अपडेट है। तो आपको बता दें ये फाइल्स HPRCA Hamirpur में पहुंच चुकी है और इनके ऊपर काफ़ी ज़ोरों शोरों से काम चल रहा है। ये हम इसलिए ऐसा कह रहे हैं क्योंकि देखिए यहाँ पर राज्य चयन आयोग के जो चेयरमैन हैं आर के पुरुथी, उनके द्वारा कहा गया है कि एट प्रेजेंट जो इनके कर्मचारी है वो इन दोनों पोस्ट कोड के ऊपर जो विजिलेंस है उनसे डाटा मांगा जा रहा है। विजिलेंस में दोनों परीक्षाओं का हम देखें यहाँ पर तो 16 अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनके ऊपर आरोप लगा है कि पेपर लीकेज के मैटर में संलिप्तता इनकी पाई गई है। पोस्ट कोड 903 के ग्यारह अभ्यर्थी है और पोस्ट कोड के तो महज पाँच अभ्यर्थी जाँच के घेरे में है। यदि हम इनकी वैकेंसीज़ के पदों की बात करें तो पोस्ट कोड 903 में देखिए बाईस लोगों को, 82 लोगों को रोज़गार मिलना है, नौ सौ उनतालीस में दो सौ पचानवे लोगों को रोज़गार मिलना है। इसके अलावा नौ सौ पैंसठ एक ऐसा पोस्ट कोड है जिसके भी एग्जामिनेशन ही नहीं हो पाया है, तो आने वाले समय में नौ सौ पैंसठ के ऊपर भी निर्णय होगा क्योंकि उसके ऊपर तो देखिए अभी कोई इशू ही नहीं है। और उसके अलावा भी हमारी टीम आपको बार बार कह रही है कि हज़ारों की संख्या में आपको हिमाचल प्रदेश में joa it के एक और एडवर्टीजमेंट देखने को मिलेगी, तो आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखिएगा। वीडियो के अंत में आपको हम बताएंगे कि किस तरह से यदि आप Elite Study प्लेटफॉर्म में कुछ बुक्स को फॉलो करते हैं तो किस तरह से आपकी परीक्षाएँ क्वालिफाई हो सकती है। तो यहाँ पर जो HPRCA के चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर है उनके द्वारा क्लियर कर दिया गया है कि HPRCA Hamirpur जो विजिलेंस के कैंडिडेट्स है उनका डाटा लिया जा रहा है और उसके बाद जो भी इन वैकेंसीज की रिजल्ट निकालने की प्रोसेस है उसे शुरू कर दिया जाएगा। देखिए इसमें कोई ज़्यादा समय नहीं लगने वाला है। पोस्ट कोड 903 और नौ सौ उनतालीस की जो मैक्सिमम फॉर्मेलिटीज़ है वो कवर अप हो चुकी है। अब देखिए HPRCA क्या करेगा, ये सारे के सारे डाटा को रिव्यू करेगा ताकि कोई त्रुटि ना रह जाए, क्योंकि देखिए काफ़ी जिम्मेदारी वाला काम होता है। किसी को आपने जॉब देनी है, यदि उसमें त्रुटि रह गई और उसको जॉब मिल गई तो उसके बाद काफ़ी मुश्किल होता है हर इंसान के लिए जिसकी जॉब के बाद फिर उसको पता चले कि त्रुटि की वजह से बाहर हो रहा है या अंदर हो रहा है। तो इसलिए HPRCA की कोशिश होती है कि समय ज़्यादा ले लिया जाए लेकिन किसी भी अभ्यर्थी के साथ में किसी भी तरह का कोई अन्याय ना हो। तो ये अच्छी खबर है कुल मिलाकर के। देखिए जैसे ही यहाँ पर लग रहा है कि पोस्ट कोड आठ सौ सत्रह का मैटर यदि सुलझ जाता है उसके ऊपर भी हम डिस्कशन करेंगे। तो पोस्ट कोड 903 और नौ सौ उनतालीस विजिलेंस की तरफ से भी इनको क्लियरेंस आई थिंक पहले दे दी गई। अब जस्ट डाटा रिकॉल किया जाएगा HPRCA में और उसके बाद दोनों पोस्ट कोड के ऊपर आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसके अलावा जो 16 और फाइलें जिसमें आप देख रहे होंगे 21 के आसपास वो पोस्ट कोड है, तो उनका भी देखिए अभी काम प्रोसेसिंग में चल रहा है। उसके लिए देखिए HPRCA के पास जो उनकी रिटर्न टेस्ट को कनेक्ट करने की एजेंसी है, उसके टेंडर के बाद ही वो वाली प्रोसेस आगे बढ़ सकती है। पोस्ट कोड 817 की यदि हम बात करें तो हर रोज़ हमारी टीम रिव्यू कर रही है कि हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय की जो वेबसाइट है जहां पे आ, हर रोज़ का स्टेटस अपडेट होता है केस का, हमारी टीम का भी सबसे ऑथेंटिक सोर्स यही है। इसके ऊपर ही हम एक ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन के साथ में आप लोगों के साथ डिस्कशन करते हैं। तो आज देखिए पिछले कल भी हमारी टीम इसके ऊपर देख रही, तो पिछले कल आज की हियरिंग दी गई थी और आज देखिए यहाँ पर जब सात तारीख को इस वीडियो को रिकॉर्ड किया जा रहा है तो आठ आठ दो हज़ार चौबीस की ये हियरिंग दी गई है। हमारी टीम भी ये उम्मीद करती है कि जितने जल्दी हो सके तो ये आखिरकार एक कोर्ट का निर्णय आ जाना चाहिए। और इन अभ्यर्थियों ने देखिए काफ़ी लंबा और कड़ा एक संघर्ष किया है, अंततः इनका संघर्ष अब चरितार्थ होना चाहिए, इन अभ्यर्थियों के साथ में न्याय होना चाहिए। तो वेट कीजिएगा, जब आपने इतना लंबा इंतजार किया है तो एक दिन का और है, माननीय उच्च न्यायालय का आदेश है। यहाँ पे देखिए कि नेक्स्ट हियरिंग है आठ आठ दो हज़ार चौबीस को होने वाली है। तो आपको बता दें यदि आप हिमाचल प्रदेश में कंप्यूटर के सेक्टर से जुड़े हुए अभ्यर्थी है और अभी आपको लग रहा है कि किसी पोस्ट कोड में आपका नहीं होने वाला है, या आपको लगता है कि आपने JOIT में आपने एक सिक्योरिटी के लिए जॉब ले ली है और अब आपकी तैयारी हिमाचल प्रदेश में जो स्कूल लेक्चरर न्यू की वैकेंसी जाने वाली है उसके लिए है, तो आपको हम बता दें कि अपनी तैयारी को आज से अभी से ही शुरू कर दीजिएगा। अपनी स्क्रीन पर आप एक इमेज देख रहे होंगे, ये इमेज है Himachal Pradesh computer fundamental knowledge के नाम से जो हमारी टीम की एक किताब आती है, जिसमें आपको मिलता है कंसाइज चैप्टर वाइज थ्योरी है, chapter wise previous solved question paper है, quick revision with one liner question है, थर्टी फाइव हंड्रेड प्लस प्लस इसमें क्वेश्चन बैंक है। एक बहुत ही बेहतरीन किताब है। हम इस किताब को बेहतरीन किताब इसलिए कहते हैं क्योंकि इस किताब को पढ़ के हज़ारों की संख्या में अभ्यर्थियों ने अपने कंप्यूटर की दुनिया से संबंधित एग्जामों को क्वालिफाई किया है। किताब की यदि आप एक बार इस किताब को रिव्यू जरूर कीजिएगा, अपने नज़दीकी शॉपकीपर के पास जाइए, उनको इमेज दिखाइए कि Elite Study टीम की जो बुक आती है कंप्यूटर फंडामेंटल नॉलेज, उसको हमने देखना है। आप इस किताब को देखिएगा या आप ऑनलाइन भी इसे ऑर्डर कर सकते हैं, इंडियन पोस्टल सर्विसेज के माध्यम से किताब आपके घर पहुँच जाएगी। साथ में आपको हिमाचल प्रदेश में किसी भी तरह की परीक्षा के लिए आप तैयारी कर रहे हैं क्लर्क से लेकर एचएस तक की, तो उसके लिए आपको हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन किताब को पढ़ना है, क्योंकि हिमाचल प्रदेश की पहली ऐसी किताब है जो कि विशेष तौर पर प्रतियोगी परीक्षाओं के अभ्यर्थियों के लिए ही लिखी गई है। इस किताब के साथ में आप त्रैमासिक Current Affairs की किताब निःशुल्क में प्राप्त कर सकते हैं। एचपी जब आप हिमाचल प्रदेश के किसी भी तरह की प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करते हैं तो Elite Study टीम का जो प्लेटफॉर्म है पूर्णतः हिमाचल प्रदेश के लोगों के द्वारा इसे संचालित किया जाता है और काफ़ी अच्छी पकड़ है हिमाचल प्रदेश की प्रतियोगी परीक्षाओं की किताबों के ऊपर इस प्लेटफॉर्म की।
तो आप Elite Study co dot in website में जाकर के अपने लिए अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित भी बेहतरीन जो आपको किताबें मिलती है उन्हें रिव्यू कीजिए। अपने साथ अच्छे दोस्त, अच्छी किताबें जरूर रखिएगा। ये दोनों चीज़ें ही आपको आपकी मंजिल, जो आपकी सरकारी नौकरी पाने की इच्छा है, जिसके लिए आप रात दिन कड़ी मेहनत करके वो मंजिल आपकी आसान हो सकती है। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.